तो आज हमारे पास है ये phone cooler, जिसकी आपने ढेरों वीडियो वीडियो देखी होंगी। कुछ तो पेड प्रमोशन होंगे और कुछ ऐसे होंगे जेन्युइन प्रमोशन होंगे, लेकिन आपको अच्छे से जानकारी नहीं मिल पाई होगी। हम आपको जेन्युइन रिव्यू देंगे, लेकिन हाँ एक बात आपको कंफर्म कर देते हैं, हमारे पास कोई मशीन नहीं है जिसके हम आपको हीटिंग जो है वो बता सकते हैं। लेकिन हाँ इसलिए जेन्युइन रिव्यू देंगे कि आप समझ सकते हैं कि हमारा चैनल इतना बड़ा नहीं है कि किसी ने हमको इस प्रोडक्ट का रिव्यू करने के पैसे दिए हो। जेन्युइन रिव्यू देंगे और एक ऐसे डिवाइस के ऊपर देंगे, कुछ ऐसे प्रोसेसर है मार्केट में जो कि गर्मी के दिनों में बहुत ज़्यादा हीट हो रहे हैं, चाहे आप गेमिंग कर रहे हो या आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो। मेरे पास डिवाइस है आईक्यू का और उसमें प्रोसेसर है ट्रिपल एट प्रोसेसर, जो कि गर्मियों के दिनों में बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। इतना हीट कि गेमिंग करते समय उसमें लैग देखने को मिलते हैं नाइन्टी एफ पी एस में भी, और अगर हम बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग में तो चलते चलते रुक जाती है। तो चलिए आज जल्दी से इस प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं कि सही में ये फ़ोन को कूल रख पाता है या नहीं। सबसे पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि ये प्रोडक्ट हमने बनाया है।
अमेज़ोन से हमने ये प्रोडक्ट ऑर्डर किया है और इसका अगर हम नाम की बात करें तो आप रीड कर सकते हैं ज़ोर best phone cool for gaming phones करके ये प्रोडक्ट है। पैकेजिंग हमने अमेज़ोन से कभी एक्सपेक्ट नहीं की थी इस प्रकार की गंदी पैकेजिंग। प्लास्टिक से इसको रैप किया गया है और बॉक्स जो है वो बहुत ही गंदे तरीके से टूटा हुआ है, जिससे ये हो सकता है कि ये प्रोडक्ट भी अंदर से डैमेज निकले। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ चाइनीज़ में इसकी प्रिंटिंग की गई है, मतलब ये एक चाइनीज़ प्रोडक्ट है, सीधी सी बात है। और बैकग्राउंड में अगर हम देखें पिछली साइड तो कुछ इस तरीके का इसकी डिटेल्स लिखी गई हैं, कुछ चाइनीज़ में कुछ इंग्लिश में। बॉक्स की कंडीशन एकदम घटिया। चलिए जल्दी से इसको ओपन करते हैं और आपको बताते हैं कि अंदर से ये दिखने में कैसा है और इसमें हमें क्या-क्या प्रोडक्ट साथ में मिलता है। तो ये रहा प्रोडक्ट, कुछ ट्रांसपेरेंट टाइप का इसका बॉक्स है और बाकी ये छोटा सा एक नॉर्मल सा पाँच रुपये का डब्बा। बॉक्स देखिए आप किस तरीके से गंदे तरीके से टूटा हुआ है। बाकी इसके अंदर हमें सामने से देखने में तो एक फ़ैन कूलर और दूसरा साथ में चार्जिंग वायर हमें देखने को मिल रही है, जिससे कि ये वर्क करता है वायर के साथ। इसमें बैटरी ऑपरेटेड ये नहीं होता है, ये वायर के साथ वर्क करता है, आपके किसी भी एडेप्टर के साथ ये वर्क करेगा। ये टाइप सी वायर रहती है जो कि आपके इस फ़ैन में लगेगी, इस कूलर में लगेगी और ये कूलर जैसे ही बटन ऑन करेंगे ये ऑन हो जाएगा। तो वायर क्वालिटी मुझे लगभग इसकी अच्छी लगी। ये phone cooler है, इसमें नीचे ऑन ऑफ का ये स्विच है। वायर लगाते ही एडेप्टर के साथ भी लगा सकते हैं, अपने पीसी के साथ भी लगा सकते हैं और अगर आप चाहें तो पावर बैंक से भी इसको ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पे ये प्लेट लगी हुई है जो कि आपके फ़ोन को ठंडा करती है और इस प्लेट के अंदर एक चिप लगी हुई है जो कि इस प्लेट को एकदम कूल करती है, जिससे कि आपका फ़ोन अगर हीट हो रहा है तो उसको ठंडक ये प्लेट देती है। और ये पीछे फ़ैन जो है ये हीट सिंक के लिए लगा होता है ताकि सारी हीट को बाहर निकाल सके। बाकी बॉक्स में और कुछ भी नहीं था, एक ये phone cooler था, एक ये वायर थी USB to type C.
सो, दोस्तों ये रहा हमारा device I Q double O nine. इसमें है ट्रिपल एट प्लस का प्रोसेसर, जो कि आजकल गर्मियों के दिनों में बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, जैसा कि हमने आपको बताया है। इसके ऊपर ही हम इसको यूज़ करके टेस्ट करने वाले हैं। फ़िलहाल के लिए ऐसे कुछ इस तरीके की इसकी पैकेजिंग हो जाती है आपके डिवाइस के ऊपर, ये लग जाता है। और अगर आपको इसको ऑन करना है तो आपको यहाँ पे टाइप सी इसके साथ कनेक्ट करनी पड़ेगी और दूसरी तरफ अपने पावर बैंक, पीसी या अडेप्टर के साथ आपको टाइप सी कनेक्ट करनी पड़ेगी। तो चलिए जल्दी से इसको कनेक्ट करते हैं और आपको चला कर दिखाते हैं कि ये जब रन करता है या नहीं। सो एक तरफ से हमने इसको अपने पावर बैंक से कनेक्ट कर दिया है और दूसरी तरफ हम टाइप सी अपने इस phone cooler में लगाने जा रहे हैं। तो ये हम ऑन कर लेते हैं इसको। ये मीडियम रेंज में है, मतलब मीडियम स्पीड है और ये एकदम टॉप स्पीड है। इसमें दो ऑप्शन हमें देखने को मिल जाते हैं, बीच में मीडियम और सेकंड टॉप स्पीड, और सबसे ऊपर ये ऑफ हो जाता है, देखिए। और इसमें ये लाइट भी ऑटोमेटिकली ऑन हमें देखने को मिलती है, जिससे कि पता चलता है कि ये वर्क कर रहा है। अगर बात करी जाए इसकी नॉइज़ की, तो आपको इसकी हम नॉइज़ सुनाने की कोशिश करते हैं। आप इस नॉइज़ को ध्यान से सुनिएगा कि कितनी नॉइज़ ये जनरेट करता है। तो नॉइज़ तो आपने अच्छे से सुन ली, कुछ ज़्यादा हैवी नॉइज़ ये क्रिएट नहीं करता है। और अगर बात करी जाए कूलिंग की, तो सही में एक चीज़ हमने नोटिस करी कि हज़ार रुपये में जो ये काम करके देता है, पता है नहीं क्यों फ़ोन्स में तो ये चीज़ इस्तेमाल नहीं की जा सकती, क्योंकि इसके लिए हीट सिंक के लिए एक फ़ैन यूज़ किया जाता है। बट लैपटॉप्स में ये चीज़ इस्तेमाल की जा सकती है, क्योंकि जितना ठंडा ये करता है अपने ऊपर के सरफेस को, जिसके ऊपर प्लेट लगी हुई है, वैसी अगर कूलिंग एक लैपटॉप में दी जाए तो लैपटॉप्स काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं। बट उसके ऊपर भी कोई रीज़न होगा जिसके कारण ये चीज़ लैपटॉप्स में नहीं दी जाती है। तो ये था इसका कुछ सेटअप। अब आपको दिखाते हैं कि सामने से अगर 10-15 मिनट बिना प्रोडक्ट के हम इसको ऑन करके रखते हैं तो ये कैसे दिखता है। यहाँ से तो एकदम कूल और ठंडा लग रहा था हाथ लगाने पे। अभी आप देखें तो एकदम से 10-15 मिनट लगाने के बाद इसके ऊपर छोटे-छोटे वाटर ड्रॉप्स हमें देखने को मिल रहे हैं। इट मीन्स ये काफ़ी अच्छे से कूलिंग कर रहा है। अब आपका सवाल होगा, ऐसे में तो हमारा फ़ोन जो है उसमें ऐसे वाटर ड्रॉप्स आ जाएंगे जिससे कि प्रॉब्लम हो सकती है हमारे फ़ोन में, लेकिन नहीं, जब आपका फ़ोन हीट हो रहा होता है और ये वर्क कर रहा होता है तो ये इतना ठंडा हो ही नहीं पाता है। ठंडा तो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ये वाटर ड्रॉप्स नहीं आ पाते हैं आपके फ़ोन के ऊपर, क्योंकि वाटर ड्रॉप्स तब जनरेट होते हैं जब इसके सरफेस को ऑक्सीजन मिलती है या अन्य हवा के टेम्परेचर से ये कनेक्ट कर पाता है। मतलब हमने कोई प्रोडक्ट नहीं लगा रखा है, कोई हीट इसके ऊपर टच नहीं हो रही है, तो यहाँ पे वाटर ड्रॉप्स 10-15 मिनट में तैयार हो जाते हैं। इट मीन्स ये वर्क कर रहा है। अदरवाइज़ यहाँ पे वाटर ड्रॉप्स फ़ोन जब लगा होता है तब क्रिएट नहीं होते हैं और आपके फ़ोन को गेमिंग के टाइम हो या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम हो काफ़ी सही से कूल करता है। हमने I Q double O पे इसका टेस्ट करके देखा, इसने रिकॉर्डिंग तक हमको निकाल के दे दी I Q double O nine पर। तो हमने अपने डिवाइस पर इसकी टेस्टिंग की और टेस्टिंग करने के बाद अगर रिज़ल्ट की बात करी जाए तो गेमिंग में हमें बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिल रहा। हमने एक्सट्रीम एच डी आर में और 90 एफ पी एस स्मूथ में गेम प्ले ट्राई किया। इसने फ़ोन को एक घंटे तक हीट नहीं होने दिया, यहाँ तक कि रिकॉर्डिंग भी की और एच डी आर एक्सट्रीम में भी हमको गेम प्ले निकाल के दिया विदाउट हीटिंग, और बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा देखने को मिला। अगर आप चाहें तो हाँ, हमारी तरफ से हम इसको सजेस्ट करते हैं और आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन से बाय कर सकते हैं।